नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको नववर्ष की शुभकामनाएँ देना चाहूँगा और साथ ही साथ यह अवगत कराना चाहूँगा कि हमारे द्वारा रोज़ाना रात्रि आठ बजे जूम मीटिंग के माध्यम से एक नई सीरीज़ की शुरुआत की गई है, जिसे नाम दिया गया है केस बुक का। और इस केस बुक की सीरीज़ में हम सभी संस्थाओं को साथ लेकर चलने के उद्देश्य से सभी बेसिक इन्फॉर्मेशंस आपके साथ लगातार शेयर कर रहे हैं, जिसमें पिछले दिनों में संस्था के विभिन्न प्रकार के रजिस्ट्रेशन, संस्था का बायोलॉज कैसे लिखते हैं, उसमें क्या-क्या अमेंडमेंट्स करने चाहिए, संस्था का पैन और उसमें की जाने वाली जो महत्वपूर्ण गलतियाँ हैं जो हमारे द्वारा कर दी जाती हैं उनके बारे में आपको समझाया जा चुका है। संस्था में टेन की क्या इंपॉर्टेंस होती है, टेन कैसे बनाते हैं, ये सभी चीज़ें आपको सिखाई जा चुकी हैं। एनजीओ में हम प्रस्तावना कैसे लिखते हैं, ये जानकारी आपको ऑलरेडी दी जा चुकी है। तो उम्मीद करता हूँ अगर आपको अभी तक इस बात की नॉलेज नहीं थी तो आप हमारे helpline number triple nine one double nine seven double zero three पर हमें व्हाट्सएप के माध्यम से इस केसबुक सीरीज़ का आप लिंक हमसे प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, एक आज की जो विशेष ग्रांट है वो रोड सेफ्टी ग्रांट एप्लीकेशंस जो ministry of road transport and highways के माध्यम से चलाई जा रही है। रोड सेफ्टी एडवोकेसी ग्रांट के लिए ऑलरेडी हमने आपको एक वीडियो जो है ऑलरेडी दी हुई है 2 जनवरी को। आप अपने पोर्टल पर, हमारे यूट्यूब चैनल के पोर्टल पर इसको चेक कर सकते हैं। ये इंटरफेस आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। उसके बाद अगर हम पहले की बात करें तो पहले भी आपको इस ग्रांट एप्लीकेशंस के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। आप चाहें तो उसका रेफरेंस भी आप ले सकते हैं। मैं आपको शो आउट कर देता हूँ वो वीडियो कहाँ पर अवेलेबल है आपकी। यहाँ पर देखिएगा, आपको एक ग्रांट एप्लीकेशन रोड सेफ्टी की और दिखाई देगी जो हमने लास्ट टाइम जब road safety grant applications open थी तो उस समय आपको प्रोवाइड की हुई थी। इसको भी आप जो है चेक कर सकते हैं। दोनों वीडियोस के माध्यम से आप रोड सेफ्टी ग्रांट एप्लीकेशंस करना मत भूलिएगा, क्योंकि लास्ट टाइम की सभी ऑलमोस्ट एप्लीकेशंस जो हैं वो संबंधित डिपार्टमेंट द्वारा रिजेक्ट कर दी गई थी और फ्रेश एप्लीकेशंस फिर से ली जा रही हैं। तो ऐसे में आप अपनी रोड सेफ्टी ग्रांट एप्लीकेशंस को करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर आपको 14 मई में आपको ये जो है ग्रांट एप्लीकेशन मिल जाएगी। ये दोनों ग्रांट एप्लीकेशंस की वीडियोस आपके पास अवेलेबल हैं, इनके रेफरेंस से इनको देखकर आप अपनी ग्रांट एप्लीकेशन स्वयं कर सकते हैं। इसी संबंध में एक नया निर्देश भी प्राप्त हुआ है। मैं उस निर्देश से संबंधित आपको जो है कुछ जानकारियाँ देना चाहता हूँ जो आपके इस ग्रांट एप्लीकेशन में बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होने वाली हैं। चलिए बढ़ते हैं उस जानकारी की ओर। अभी 4 जनवरी 2023 को Ministry of Road Transport and Highways द्वारा एक नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है, जो कि सभी NGOs और Stakeholders के लिए दिया गया है, जिसके अंदर संबंधित मिनिस्ट्री द्वारा Road Safety Week, सड़क सुरक्षा सप्ताह का जो है Swachhata Pakhwada के नाम से आयोजन किया जा रहा है। इसके अंदर सरकार का जो टारगेट है वो आने वाले 10 सालों में 50% तक रोड एक्सीडेंट्स को कम करने के टारगेट के साथ ये Swachhata Pakhwada की शुरुआत की गई है। ये गवर्नमेंट का एक concept है और सभी वर्गों के लिए ये एक जो है ओपन इनविटेशन है, जिसके अंदर 11 जनवरी 2023 से लेकर 17 जनवरी 2023 तक रोड सेफ्टी से related awareness camps general public के माध्यम से जनरल पब्लिक के बीच में जो है कंडक्ट किए जाने हैं। तो इसमें सभी संस्थाएँ ज़रूर से ज़रूर हिस्सा लें। सभी संस्थाएँ, सभी Stakeholders या सभी ट्रांसपोर्ट ऑर्गेनाइजेशंस जो भी हैं, मैं सभी फ़िलहाल NGOs की बात कर रहा हूँ कि रोड सेफ्टी एक्टिविटीज़ को बढ़ावा दें, ट्रेनिंग्स को बढ़ावा दें रोड सेफ्टी से रिलेटेड, रोड सेफ्टी से रिलेटेड वर्कशॉप को बढ़ावा दें, रोड सेफ्टी से रिलेटेड सेमिनार्स को बढ़ावा दें और एडवोकेसी प्रोग्राम्स को भी बढ़ावा दें, जो कि आप ड्राइवर्स के बीच में, स्कूल चिल्ड्रंस के बीच में आप कर सकते हैं। तो इस स्वच्छता पखवाड़े में आप ज़रूर से ज़रूर हिस्सा लीजिए और कहीं ना कहीं ये जो सेमिनार्स, ये एडवोकेसी प्रोग्राम्स, ये वर्कशॉप, ये ट्रेनिंग्स जो आप कंडक्ट करेंगे, वो कहीं ना कहीं आपके उस ग्रांट एप्लीकेशन में आपके बहुत काम आने वाली है। तो इस चीज़ का बखूबी रूप से आप ध्यान रखें और गवर्नमेंट के द्वारा ओपन इनविटेशन ये सभी को दिया गया है कि इस 11 से 17 जनवरी 2023 के बीच में आपकी ट्रू स्पिरिट यानी कि सच्ची श्रद्धा के साथ, मानव सेवा की जो सच्ची श्रद्धा है उसके साथ आप इस आ, इस कार्यक्रम का जो है आयोजन आप अपने अपने क्षेत्रों में ज़रूर करें। और राष्ट्रीय NGO महासंघ भी आप सभी लोगों से यही अपील करता है कि इस सड़क सुरक्षा सप्ताह में आप सभी लोग ज़रूर से ज़रूर हिस्सा लें और इस सड़क सुरक्षा सप्ताह में हिस्सा लेने वाली संस्थाओं को गवर्नमेंट की तरफ से अगर किसी प्रकार का कोई सर्टिफिकेशन या किसी प्रकार का कोई अदर बेनिफिट अगर दिया जा रहा है तो उसके बारे में राष्ट्रीय NGO महासंघ आपको इस सड़क सुरक्षा सप्ताह की समाप्ति के दौरान यानी कि 17 से 18 जनवरी को आपको ज़रूर एक बार फिर से सूचित करेगा कि आपको अब उन एक्टिविटीज़ को कैसे जो है पब्लिश करना है, कैसे आप उसको अपने प्रोजेक्ट का हिस्सा बना सकते हैं। चलिए, उम्मीद करता हूँ कि आप इस जानकारी को बेहतर रूप से समझ गए होंगे और इस नोटिफिकेशन की कॉपीज़ अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो जो भी हमारे राष्ट्रीय NGO महासंघ के स्थायी सदस्य हैं या हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आपकी प्रीमियम मेंबरशिप या जनरल मेंबरशिप आपके पास अवेलेबल है तो आप मुझे डायरेक्टली हमारे helpline number triple nine one double nine seven double zero three पर व्हाट्सएप के माध्यम से इस नोटिफिकेशन की कॉपी आप प्राप्त कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में नई किसी जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।